Welcome to Middle Education. लीजिए स्टूडेंट्स, अब आपके सामने कक्षा 9वीं अंग्रेजी का एक ऐसा मॉडल प्रैक्टिस पेपर लेकर के आ चुका हूं जिसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को रखे गए हैं। अगर आप इस मॉडल प्रैक्टिस पेपर को बहुत अच्छे से पढ़ते हैं तो पिछले 4 साल के क्वेश्चन पेपर को पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि 4 साल के पेपर में जो क्वेश्चंस बैक टू बैक पूछा गया है, बार-बार पूछा गया है, उसको यहाँ पर रखा गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि आपके सामने सेट नंबर 1 और सेट नंबर 2, दो सेटों में मॉडल क्वेश्चन पेपर अवेलेबल है। सबसे पहले हम सेट नंबर 2 से स्टार्ट कर रहे हैं एंड इसका पहला वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है। अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ जाइए, आपको वीडियो Middle Education के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा। बाकी इस वीडियो के अंतिम में मैं लिंक दे दूंगा, उसको टच करके एंड पार्ट नंबर फर्स्ट को देख सकते हैं। तो अभी हम इसे साइड करते हैं एंड देख लेते हैं कि मॉडल प्रैक्टिस पेपर हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्यों है। देखो, अगर आप कक्षा 9वीं के विद्यार्थी हो और आपका एग्जाम कल है और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के तलाश में हो, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस के तलाश में हो, तो कुछ मत करो, इस मॉडल प्रैक्टिस पेपर को देख लो। 2 सेटों में पूरा का पूरा महत्वपूर्ण प्रश्न त्रैमासिक परीक्षा के सिलेबस के अकॉर्डिंग और सभी क्वेश्चंस का समावेशन किया हूं। जैसे कि आपने हिंदी में देखा, हिंदी में मैंने मॉडल प्रैक्टिस पेपर सेट 1 एंड सेट 2 अवेलेबल कराया था और फिर एक बूस्टर डोज लेकर के आया था। वहां से बहुत सारे बच्चों के एग्जाम बहुत अच्छे गए हैं। किसी का 80% एग्जाम अच्छा गया, किसी का 60%, किसी का 50%, तो किसी का 70% भी गया है। और कहीं-कहीं ऐसा हुआ है कि कुछ कम क्वेश्चंस देखने को मिला है, लेकिन फिर भी बच्चों का एग्जाम अच्छा है क्योंकि उनकी तैयारी पहले से थी। तो चलिए स्टूडेंट, हम आगे बढ़ते हैं एंड देखते हैं मॉडल प्रैक्टिस पेपर में किस प्रकार के क्वेश्चंस रखे गए हैं और किस प्रकार के क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो देख लीजिए, इसको हमने अच्छे से कवर कर दिया। इसके बाद हमने सभी पैसेज को कवर किया एंड सेक्शन नंबर बी जो आपका नोट और टाइटल है इसे भी हमने अच्छे से कवर किया है। इस वीडियो में कवर करेंगे सेक्शन नंबर सी और सेक्शन नंबर डी, मतलब पूरा का पूरा प्रश्न उत्तर कौन-कौन सा परीक्षा में पूछा जा सकता है इसमें रख दिया गया है, आप उनको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। अब देखो यहाँ पर 7वां नंबर कहता है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पर पहला नंबर कह रहा है कि Christmas is celebrated dash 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 December 25। तो यहाँ पर क्या होगा, इन होगा कि ऑन होगा? तो यहाँ पर आपको सिंपल सा इन भर देना है, ठीक। आगे कहता है second number, Eid is the dash dash day of Ramzan, ठीक। तो यहाँ पर आपको लास्ट भर देना है, मतलब जो ईद होता है रमजान के अंतिम दिन मनाया जाता है। नेक्स्ट क्या है कि can drive you a car, ये सेंटेंस है गलत सलत लिखा है तो इसे सही करना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, पहले आ जाएगा यू, ठीक है, दूसरे में आएगा can, you can drive a car, ठीक, इस प्रकार से आपका सही सेंटेंस बन गया है। अच्छा सुनो, अगर इसके पीडीएफ को डाउनलोड करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आसानी से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट कहता है चौथा number, he dash dash put water and compost near near the seeds. तो इसे सिंपल पास्ट टेंस बनाना है। अगर सिंपल पास्ट टेंस में हम कन्वर्ट करेंगे तो पुट का पुट ही रहेगा, तो यहाँ पर आपको पुट लिख देना है। मतलब आपका पूरा वाक्य क्या बनेगा, he put water and compost near the seeds, इतना लिख के कंप्लीट करेंगे। आगे कहता है पांचवा number, the rainy season starts dash dash the summer, मतलब रेनी सीजन समर के पहले स्टार्ट होता है कि बाद में, तो आफ्टर मतलब पहले, तो यहाँ पर आपको आफ्टर लिखना है। नेक्स्ट हमारा छठवां नंबर कह रहा है कि English dash dash a link language in India, तो इंग्लिश इज, तो यहाँ पर आपको इज लिख देना है। ठीक, इस प्रकार से ये सभी कंप्लीट हो गए हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक आठ क्या कह रहा है। प्रश्न क्रमांक आठ में ब्रिज कोर्स के क्वेश्चंस रखे गए हैं, देख लीजिए। Complete the given following sentence about Indian by using the most most appropriate word from the box. तो ये आपको दिया है, ठीक है, कुछ कथन एंड इसके बॉक्स नीचे दिए गए हैं, ठीक है। ये बॉक्स में कौन एट है, इन है, फ्रॉम है, टू है, तो इन वर्डों को उठा उठा के यहाँ पे रखना है। आइए रख के देखते हैं कि कौन ऐसा कहाँ पे आएगा। ठीक, हमारा पहला नंबर जो कह रहा है, ठीक है, her husband planted tree along a road dash dash Hulikal and dash dash Kudur. ठीक, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, पहले में आप फ्रॉम लिखेंगे, F R O M from, और दूसरे में आप क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे। ठीक, ये तुम्हारा कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट कहता है आपका Himmakka was born dash dash Gubbi Karnataka, तो यहाँ पर आपको इन करना है, ठीक है, in Gubbi Karnataka. Next, the school planted around दो सौ two hundred trees dash dash the year 2017, तो यहाँ पर आपको इन आ जाएगा। ठीक, इस प्रकार से ये कंप्लीट होता है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट चौथा नंबर कह रहा है, चौथा नंबर में यहाँ पर सिंपल सा आपको एट लिख देना है, एट। इस प्रकार से ये भी कंप्लीट होता है। ठीक, इनका यूज करके ही भरना था एंड हमने यूज करके भर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं सेक्शन नंबर डी, जो कि आपके टेक्स्ट बुक से होता है, मतलब पूरा पूरा किताब से पूछता है। तो देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस हो सकते हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है। अगर मैं पहले प्रश्न की बात करूं तो ये क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में आया है। प्रश्न क्या कह रहा है कि what did Tommy find, Tommy ने क्या ढूंढा, तो इसका सही आंसर होगा an old book with yellow crinkly pages, तो ये सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट कहता है Select the name of the poet of the poem Wind. जो विंड आपका कविता है इसके कवि का नाम क्या है? तो ये हो जाएगा आपका सुब्रमण्यम भारती। आगे देखते हैं हमारा तीसरा नंबर, आगे देखते हैं हमारा तीसरा नंबर कह रहा है what is a bliss for the poet in the poem rain on the roof. तो यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए गए हैं। मैं चाहता हूँ इसका आंसर आप स्वयं बताइए कमेंट सेक्शन में लिख करके, यह आपके लिए होमवर्क है। जो स्टूडेंट इसका सही आंसर देगा मैं उसको हार्ट दूँगा। नेक्स्ट हमारा चौथा नंबर कहता है who are darling dreams in the poem. तो ये इसका सही आंसर आपका चिल्ड्रन हो जाएगा। इस प्रकार से हमारा कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक 10 कह रहा है read the extract carefully, answer the questions given below. इस पैसेज को पढ़ना है, जो प्रश्न पूछा गया है उसका उत्तर देना है। आपको पता है ये पैसेज 2022-2023 में पूछा जा चुका है, इसलिए हमारे एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। हमारा क्वेश्चन कहता है Evelyn's loss of hearing take place. यहाँ पर कई सारे ऑप्शन है, एट बर्थ, ठीक है, और 8 ईयर ओल्ड या फिर 11 ईयर ओल्ड। तो इसका सही आंसर आपको क्या लगाना है, सिंपल से इसका आंसर लगाएँगे option number B 8 year old, ठीक है। एंड यहाँ पर देख सकते हैं स्पष्ट रूप से लिखा गया है। आगे देखते हैं कि Evelyn managed to hide her deafness from. तो इसका सही आंसर क्या होगा, तो इसका सही आंसर आपको लगाना है her friends is correct answer, यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। Who urged her parent to take her to a specialist. तो यहाँ पर ऑप्शन है फ्रेंड, टीचर या हेडमास्टर। तो इसका सही आंसर आपको लिखाना है हेडमास्टर्स, ठीक है, ये रहा, सॉरी हेड मिस्टर्स, ठीक, मिस्ट्रिस, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक 11 की तरफ एंड इनके आंसर को कवर करते हैं। 11 नंबर कह रहा है answer the following questions any 6, कोई 6 आपको अटेंड करना है। यहाँ पर हो सकता है आपके क्वेश्चन पेपर में सात आंसर, अ, सात क्वेश्चन दिया हो, 8 दिया हो, लेकिन उनमें से 6 ही आपको लिखना है जो आपको सरल लगे। हमारा प्रश्न क्रमांक 11 कह रहा है कि how does Evelyn music, and ये वाला क्वेश्चन देख लीजिए, लर्न म्यूजिक वाला पूछा गया है। एंड आगे बढ़ते हैं, ये रहा, ठीक है, who had suggest Evelyn's parented send to her deaf school. तो आइए दिखा देते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर हमारे क्वेश्चन बैंक में अवेलेबल है। जो जो क्वेश्चन पूछा गया उसको मैं टिक कर दूँगा, ठीक है। पहले एक प्रश्न का आंसर ये रहा, ये प्रश्न तुम्हारे एग्जाम में पूछा जाएगा। दूसरे का आंसर ये रहा, इस क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर करना। तीसरा ये रहा, चौथा ये रहा, ठीक, चौथा है ना, नहीं सॉरी सॉरी सॉरी, तीसरा तक है, स्कूल तक आपको प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो आप इसका फोटो क्लिक कर लो। नेक्स्ट कह रहा है कि टॉमी टीचर, ठीक है, what had once happened to Tommy teacher, ये प्रश्न पूछा गया है। तो टॉमी टीचर वाला ये रहा आपके सामने, ठीक, ये रहा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसे अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। नेक्स्ट क्या कह रहा है What did Ron Forbes do with drum drums, तो ये पूछा गया, तो ये रहा आपका इसका आंसर, ठीक। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए आगे बढ़ते हैं। Where was Bismillah Khan born, Bismillah Khan का जन्म कहाँ हुआ था, तो ये लिखा है, ठीक। इनका जन्म कहाँ हुआ था, यहाँ पर लिखा है बिहार में हुआ था, तो आप इसका फोटो क्लिक कर सकते हैं। साइड करते हैं। नेक्स्ट कह रहा प्रश्न क्रमांक बारह, answer the following questions any two. आपको कोई दो अटेंड करना है, यहाँ पर चार प्रश्न दिया गया है, ठीक है। What does the poet like to do with when it rain, ये प्रश्न बोला गया है। तो आइए इनके आंसर्स को भी हम दिखा देते हैं कि इनका आंसर कहाँ पर अवेलेबल है, ठीक। इसमें इतने सारे क्वेश्चन आंसर हैं, लेकिन आपको प्रिपेयर करना है अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग, जो भी आपका सिलेबस है त्रैमासिक परीक्षा में, ठीक। तो पहला रैन वाला उत्तर मैं दिखा देता हूँ, रैन वाला वन सेकंड ना, ये रहा देखो पहले वाले रैन का, ठीक। दूसरा वाला क्या है आपका रेन ड्रॉप मेक, तो ये रहा रेन ड्रॉप मेक, ठीक है। तीसरा वाला आपका क्या है, तीसरा नंबर कहता है कि what make an echo in the poet heart, तो ये रहा पोएट हर्ट, ठीक। ये रहा तीन को उत्तर एक साथ दिया है, ठीक है। ये पूछा है रेन ऑन द रूफ। आपके, आपको पता है आपका सिलेबस क्या है? अगर आपको सिलेबस आपका नहीं पता ना तो प्लीज जाइए Middle Education में सिलेबस डाला है। सबसे पहले आप सिलेबस तो पता होना चाहिए, सिलेबस तो देखो पहले, ठीक है। नेक्स्ट आपका कहता है गो टू इन्फ्रेस, ये प्रश्न पूछा गया है, तो ये रहा इसका आंसर, ठीक। ये चार पार्ट से प्रश्न का उत्तर पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट तेरहवां नंबर कह रहा है कि answer the following questions any two. अब कोई दो प्रश्न का उत्तर तुमको देना है, ठीक है। तो प्रश्न देख लो, पहले टिकट कलेक्टर वाला है, दूसरा है Toto from and why, and है टोटो टू सहपुर, ये बोला गया है। तो आइए इसका आंसर भी हम देख लेते हैं कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। ये रहा, ठीक। पहले क्या है टिकट कलेक्टर वाला ना, तो ये रहा टिकट कलेक्टर वाला, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। सहपुर वाला है तो ये रहा सहपुर वाला, ठीक, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और क्या क्वेश्चन था, एक Toto from and why, Toto from and ये रहा आपके सामने, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए साइड करते हैं। नेक्स्ट कह रहा है प्रश्न क्रमांक चौदह, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, वही अगेन प्रश्न को उत्तर देना है, कोई एक करना है, ठीक है। Bismillah Khan refuse to start shehnai school in the USA and क्या कहता है हर म्यूजिक, ठीक है। How does Evelyn her music, एक सेकंड ना, ये वाला क्वेश्चन था, ये देखो how does Evelyn her music, ये दो नंबर का प्रश्न है और ये थोड़ी बड़ा प्रश्न है, ठीक है। तो इसको उत्तर देखना, मैं दिखाऊंगा, थोड़ी बड़ा दिखाऊंगा, है ना भाई। पूछा जा सकता है एक ही प्रश्न बड़े नंबर में आएंगे ना तो उसका उत्तर थोड़ी बड़ा लिखिएगा, कैसे जरा देख लो। ये रहा, ये रहा यूएसए वाला और ये नीचे, ठीक है, म्यूजिक वाला। देखो कितना बड़ा आंसर है इसका, उसका आंसर छोटा सा था, इसका आंसर बड़ा है, ठीक। तो अगर बड़े में पूछे तो बड़ा आंसर लिखना है, इससे ये तुम्हें पता लगा है। आगे देखते हैं पंद्रह नंबर कहता है कि answer the following questions any one, ठीक है। सबसे पहले आपको लिखना है सेंट्रल आइडिया, ठीक है। सेंट्रल आइडिया पूछता ही है, तो इसमें पूछा है रेन ऑन द रूफ और the lake isle of इंस इंस फ्री, ठीक है, यहाँ से सेंट्रल आइडिया पूछा गया है, तो सेंट्रल आइडिया का आंसर देख लो। सेंट्रल आइडिया हर साल आता है, ठीक है, हर साल आता है, हर एक पेपर में आता है और आना ही है सेंट्रल आइडिया, ठीक है। तो सेंट्रल आइडिया अच्छे से प्रिपेयर कर ही लिया करो अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो ये रहा भाई वाल आपका रूफ वाला और ये रहा इसके नीचे का सेंट्रल आइडिया। दोनों सेंट्रल आइडिया अच्छे से पढ़ लेना, हंड्रेड परसेंट आएगा। सेंट्रल आइडिया हर बार पूछता है एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं, सोलह नंबर कह रहा है कि answer the following questions, any one, कोई एक अटेंड करना है, ठीक है। Describe Toto the monkey that grandfather bought from the Tonga river, ठीक है, ये बोला गया है। And railway station and learn to this his, ये बोला गया है, ठीक है। तो आइए मैं दिखा देता हूँ इसका आंसर क्या लिखेंगे, आपको मैं क्लियर कर देता हूँ कि किस प्रकार से लिखना है, ठीक है। तो पहले देख लो भाई, टोंगा ड्राइवर का देख लो, ये रहा आपके सामने, ठीक। तो ये चीज़ लिखना है, आप इसका फोटो क्लिक कर सकते हो। चलिए बस इतना पूछा गया है, बाकी दो प्रश्न है तो इसका आंसर हमको नहीं मिला है, ठीक है। बनाया तो हमने क्वेश्चन तो स्वयं रखा है लेकिन हमको इसमें मिला नहीं, ठीक, क्योंकि क्वेश्चन बैंक से ही है लेकिन इसमें मिल नहीं रहा है, ठीक। जो नया प्रश्न बैंक आया ना वहां से क्वेश्चंस को रखा गया है, कोई दिक्कत नहीं यार, ठीक है। जितना है आप इसको प्रिपेयर कर लो, बाकी दो क्वेश्चंस को आप गूगल में ढूंढ सकते हो, और अगर आपके पास आंसर है तो मुझे सेंड कर देना ताकि मैं ग्रुप में भेज दूं, सारे बच्चे इसका फायदा उठा पाएं। चलिए, तो इस प्रकार से आपका सेट नंबर सेकंड कंप्लीट होता है। अब जल्द ही Middle Education आपके सामने कक्षा नौवीं का सेट नंबर फर्स्ट भी कवर कर देगा, फिर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एक बूस्टर हो जाएगा, उसे पढ़ लेना, डेफिनेटली बेहतर स्कोर करोगे। वीडियो को करता हूँ एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट।